तो गाइज आज के वीडियो में हम सबका स्वागत है और आज अपन जानने वाले हैं एल्यूमिनियम इंडस्ट्री के बारे में और उसके तीन मेजर प्लेयर जो 90 percent of the aluminium supply को कंट्रोल करते हैं उनके बारे में। तो उसमें से दो अपने प्राइवेट रहने वाले हैं और एक अपना पब्लिक रहने वाले हैं। पब्लिक मतलब गवर्नमेंट कंट्रोल, ठीक है। तो अब ये एल्यूमिनियम एक्चुअली काम किधर किधर आता है? सबसे पहले तो ईवी एंड पेट्रोल दोनों व्हीकल्स में काम आता है, क्योंकि इसकी लाइट वेट प्रॉपर्टीज होती है और ड्यूरेबिलिटी अच्छी रहती है, तो एल्यूमिनियम यूज होता है वहां पे। फिर आती है सेकंड आपकी कंज्यूमर गुड्स। तो कंज्यूमर गुड्स में लाइक आप पकड़ लीजिए डेयरी मिल्क, तो आप सिल्क लेते तो उस पर रैपर आता है वो एल्यूमिनियम होता है। और आप कोई भी खाने को अगर गर्म खाने को पैक कर रहे हो तो आप एल्यूमिनियम प्रेफर करते हो, तो एल्यूमिनियम वहां पे भी बिकता है बहुत ज्यादा। अब वो भी हो गया। तो आपका थर्ड रहेगा कंस्ट्रक्शन में। कंस्ट्रक्शन में भी लाइट वेट प्रॉपर्टीज प्लस इसके ड्यूरेबिलिटी की वजह से यूज होता है कंस्ट्रक्शन में बहुत सारी जगह। तो इसके यूजेस है और इसकी जो ग्रोथ है वो अभी एक्सपेक्टेड है eight to eight percent C A G R पे, मतलब एट परसेंट ग्रो करते ही रहेगी। तो that's a good deal. But अपन जानेंगे पूरा और एक पीडीएफ मैं दूंगा, ये आप जरूर शेयर करिएगा। मेरे को चार दिन लगे इस पीडीएफ को सिर्फ बनाने में, चार दिन लग गए मेरे को। आप पीडीएफ को शेयर जरूर कर लीजिएगा, अगर आपको वीडियो नहीं शेयर करना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके अभी चेकआउट कर लीजिए आप, बहुत सही है एकदम। पूरा मैंने डिटेल एनालिसिस दे दिया आपको कि एल्यूमिनियम की इंडस्ट्री क्या है, उसका डिमांड कितना एक्सपेक्टेड है और उसकी तीन मेजर कंपनीज क्या है और उसका डिटेल वो सब। तो do check out that. सीधा अपन एक बार एनालिसिस करेंगे, उसके बाद आप पीडीएफ चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए सीधा टाइम बर्बाद किए बिना बढ़ते हैं एनालिसिस की तरफ।
तो गाइज अपन आ चुके हैं स्क्रीनर पे, मैंने तीनों कंपनीज के नाम लिख दिए हैं। फर्स्ट is national aluminium, इसको नाल्को भी बोलते हैं लोग, ठीक है, नाल्को, ठीक है। हिंदाल्को तो आपको पता ही है। This is Aditya Birla की कंपनी वेदांता लिमिटेड, तो ये तो माइनिंग बिलियनर है, उनकी कंपनी है, ठीक है। तो ये सब कंपनीज है ऑफकोर्स, ठीक है। अब इनका सबसे पहले अपन ऊपर का एनालिसिस करेंगे, फिर डिटेल भी जानेंगे, फटाफट फटाफट करेंगे, बिल्कुल टाइम बर्बाद किए, ठीक है। सबसे बड़ी कंपनी है वेदांता, बट इसका एल्यूमिनियम धंधा इतना बड़ा नहीं है। तो सबसे बड़ी कंपनी हिंदाल्को है, फर्स्ट आती है, ये सेकंड और ये थर्ड इन द पॉपुलर वो वाले में, ठीक है, सेल्स में इन जनरल, ठीक है। तो हाई लो मतलब ये कंपनी अभी हाई में चल रही है, ये भी अपने हाई पे चल रही है, ये भी अपने हाई चल रही है। क्यों? क्योंकि एल्यूमिनियम अभी स्पाइक दे दिया है। तीन कंपनीज बहुत ज़्यादा भागी है थोड़े दिन में ही, वो भी मैं बताऊंगा आपको। स्टॉक के पी के हिसाब से देखूँ सबसे ज़्यादा अंडर वैल्यूड ये है, उसके बाद ये है, उसके बाद ये है। तो वन नहीं sorry two one two and three, ठीक है। बुक वैल्यू देखी जाए तो बुक वैल्यू से ये लगभग डबल से ज़्यादा पे ट्रेड कर रहे हैं, ये अपने डबल पे ट्रेड नहीं कर रहे इतना, थोड़ा कम ही कर रहे हैं, ठीक है। और ये तो अपने कुछ ज़्यादा ही बुक वैल्यू पे ट्रेड कर रहा है, तो I would say अभी के लिए मेरे को हिंदाल्को बेस्ट लग रही है, ठीक है।
पॉइंट्स इसके पास ज़्यादा है। डिविडेंड यील्ड देखा जाए तो वेदांता सबसे ज़्यादा दे रही है, उसके बाद नाल्को देती है, उसके बाद हिंदाल्को। तो इसमें चलो वो तो छोड़ देंगे। आर ओ सी अच्छा खासा निकाल पा रही है नाल्को, सबसे कम निकाल रही है हिंदाल्को, और वेदांता भी अच्छा निकाल ले रही है। तो आर ओ ई तो अच्छा है। फेस वैल्यू मतलब मैं बता रहा हूँ फेस वैल्यू मैं क्यों देख रहा हूँ, ठीक है। तो अब ये दोनों कंपनीज जो है ना, ये दोनों ये दोनों स्प्लिट नहीं हो सकती। अब वन की फेस वैल्यू अब वन से नीचे नहीं आएगी, ये स्प्लिट हो सकती है अभी भी पाँच गुना में। तो ये इसकी प्राइस बहुत ज़्यादा वो रहेगा अट्रैक्टिव, इन्वेस्टर्स के लिए अट्रैक्टिव रहेगा इसका प्राइस, ठीक है। तो मैं ये कुछ कुछ चीज़ें आपको बता रहा हूँ जो एक्स्ट्राज में। डेट इसके पास बहुत कम है, जबकि इसके पास बहुत ज़्यादा है, सेम टू सेम है लगभग, समझ ले अगर मैं मार्केट कैप के हिसाब से देखूँ तो। अच्छा खासा डेप्ट लेके बैठे दोनों, ठीक है। इंडस्ट्री पी सब ठीक है, उतना अपन कंपेयर नहीं करेंगे। प्रॉफिट ग्रोथ, तो प्रॉफिट ग्रोथ सबसे ज़्यादा अपन को नाल्को में दिख रही है, उसके बाद हिंदाल्को में, और वेदांता तो माइनस में कम आ रहा है अभी, मतलब प्रॉफिट कम होते आ रहा है उनका, ठीक है। इंटरेस्ट कवरेज रेशियो भी अपन देखें तो नाल्को के पास सबसे बेस्ट है, उसके बाद आता है हिंदाल्को, उसके बाद आता है वेदांता। और ये नंबर ख़राब है, मैं आपको बता रहा हूँ इसका नंबर क्या है, इसका नंबर है 0.5। मैंने दूसरी साइट से सर्च किया तो, तो वहाँ पे भी देखिए अपन तो ये बेस्ट दिख रही है मेरे को अभी तक, ठीक है, जबकि ये भी ठीक है और ये तो माइनस में अभी भी बहुत ज़्यादा। तो I would say Hindalco is looking very strong right now. अगर अपन रिजल्ट्स भी कंपेयर करें तो अपन देख पा रहे हैं कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन सबसे ज़्यादा निकाल पा रहा है नाल्को, उसके बाद आता है वेदांता, उसके बाद हिंदाल्को, इसलिए हिंदाल्को थोड़ा कम रह जा रहा है वहाँ पे, ठीक है। सेल्स सबसे ज़्यादा कर पा रहा है हिंदाल्को, उसके बाद आता है वेदांता, उसके बाद आता है ये two thousand five eight hundred fifty six crore. Vedanta का पूरा थर्टी फाइव थाउजेंड करोड़ उसमें नहीं है, उसमें आता है एल्यूमिनियम जो है सिर्फ फोर्टी परसेंट, तो वेदांता में सिर्फ फोर्टी परसेंट ही है जो एल्यूमिनियम है, ठीक है, तो वो अपन जान लेंगे अभी, ठीक है। एनीवेज अगर अपन नेट प्रॉफिट देखें तो वो तो इतना कंपेयर करने की जरूरत नहीं है। प्रॉफिट एंड लॉस देखें तो हाँ ये ज़रूरी है। प्रॉफिट एंड लॉस में ओवर द ईयर्स नाल्को की मार्जिन बढ़ चुके हैं, ओवर द ईयर्स हिंदाल्को के मार्जिन कंसिस्टेंट रहे हैं, वेदांता के भी बढ़ चुके हैं, तो इन दोनों के पास एक प्लस पॉइंट आता है यहाँ पे कि मार्जिन बढ़ा लिए हैं। ऑन एन एवरेज देखें तो सेल सबसे ज़्यादा हिंदाल्को ही कर पाएगा। हिंदाल्को इस आदित्य बिरला का फिर से कंपनी बता दे रहा हूँ एक बार। एंड अपन नेट प्रॉफिट देखें तो अच्छा खासा कर रहे हैं। डिविडेंड पे आउट देखें तो फिर यहाँ पे Vedanta is getting the lead here, ठीक है, अगर डिविडेंड देखें तो। फिर आता है नाल्को, उसके बाद Hindalco. Hindalco has a good growth potential, but right now I am seeing potential in Nalco. Vedanta थोड़ा ओवर वैल्यूड लग रहा है, इसलिए मैं इतना फोकस नहीं कर रहा हूँ। रिजर्व्स को अपन को ग्रो होते हुए देखना है, देखना ही है सबसे ज़्यादा किसके हैं, ग्रो होना चाहिए। यहाँ पे जैसे ठीक ठीक ग्रो किया, चलो अच्छी बात है, यहाँ पे भी ठीक ठीक ग्रो किया, यहाँ पे कम हो चुके हैं रिजर्व्स, तो Vedanta has a minus point in that, ठीक है। बोरोइंग्स देखिए तो ये कम कर लिया है, ये भी कम कर लिए हैं, ये तो बढ़ा दिए बोरोइंग्स, तो इन दोनों में माइनस पॉइंट तो साथ में आ रहा है, ठीक है। वेदांता के पास बोरोइंग ज़्यादा है, रिजर्व्स भी कम है, सब जगह उसको माइनस पॉइंट ज़्यादा मिल रहा है अभी के लिए, ठीक है। एनीवेज फिक्स्ड एसेट्स अगर अपन देखें तो ग्रो कौन कौन किया है, तो ये ना के बराबर ग्रो किए हैं, ये भी ना के बराबर ही ग्रो किए हैं, ये थोड़ा ठीक ठीक ग्रो किए हैं वेदांता फिक्स्ड एसेट्स अपने। एनीवेज आर ओ सी ई देखा जाए तो आर ओ सी ई Has been grown the most by इसके, ठीक है। अ, हाँ नहीं नहीं, वेदांता इज़ फर्स्ट, यहाँ पे ये सेकंड और ये थर्ड। मतलब return on capital employed is nothing, मतलब मैंने हज़ार रुपये डाले तो मेरे को उस पर कितना रिटर्न मिला, तो मैंने को नाल्को में, नाल्को के उस पर मेरे को मिला है सत्रह परसेंट का return, which comes out to be one one seven zero rupees. मैंने इतना कमाया हज़ार रुपये डाल के। ऑन द वेदांता साइड हज़ार रुपये डाल के मैंने कमाया बारह सौ दस रुपये, ठीक है। तो यही चीज़ है कि मैं आगे कमा कितना पा रहा हूँ, आर ओ सी वो बताता है। रेशियोज, डेटा डेज तो छोड़िए, वो सब इतना नहीं। नेट कैश फ्लोज हर एक कंपनी माइनस में है इनकी, बट सबसे कम नाल्को माइनस में है, फिर आती है आपकी Hindalco and Vedanta is a lot minus. तो मैं वेदांता थोड़ा स्ट्रॉन्ग नहीं दिख पा रहा है, बट एनीवेज सीधा कंपैरिजन करेंगे कि जानेंगे कि कंपनी के बारे में पूरा एकदम अंदर अंदर से, ठीक है। चलिए सीधा बढ़ते हैं अपन। एल्यूमिनियम इनका सेगमेंट है, इनका 75% एल्यूमिनियम कंट्रीब्यूट कर रहा है अभी के लिए, तो वो चीज़ अच्छी है। तो इससे अपन को समझ में आता है कि इनका 75% ही वो है, ठीक है। एनीवेज आगे अगर देखें अपन तो कैपेसिटी यूटिलाइज बहुत सही कर रहे हैं लोग, एक्स्ट्रा में यूज़ कर ले रहे हैं कैपेसिटी, ठीक है, दैट्स अ गुड डील। और एक चीज़ है इनका, अभी मैं बता रहा हूँ, वो लोग एक्सपेंशन प्रोडक्ट्स बहुत अच्छे प्लान कर रखे रखे सत्रह हज़ार करोड़ का एक कैपेसिटी एक्सपेंशन चल रहा है और दूसरे चल रहे हैं आठ हज़ार दो सौ करोड़ के, तो दोनों को मिलाऊँ मैं तो लिटरली ये नंबर आता है पच्चीस हज़ार करोड़ के आजू बाजू। उस पर भी मैं जोड़ लेता हूँ छब्बीस हज़ार करोड़ के आजू बाजू इसका चल रहा है एक्सपेंशन, और इनका मार्केट कैप आप कंपेयर करें तो वो बहुत कम है उसके हिसाब से। तो that's a good deal, so you have to look on to that, ठीक है। ऑल्टरनेटिव सोर्सिंग के लिए ये रहा और एक एक्सपेंडिचर ये लोग फोर एटी थ्री उसके लिए प्लान करके रखें, और ये लोग अभी एक जॉइंट वेंचर प्लान किए काबिल के साथ एंड अर्जेंटीना के साथ। तो वो चीज़ है कि ये लोग अब पांच लिथियम माइनिंग जो है अर्जेंटीना में वो ये लोग कर सकते हैं। दो सौ करोड़ की प्रोजेक्ट कॉस्ट है, कम है, बट एक जॉइंट वेंचर रहना एक अच्छी चीज़ है, ठीक है, दैट्स अ गुड डील। तो ये चीज़ें बहुत अच्छी मेरे को लगी। और अभी आप देखेंगे तो अभी अभी इनका मोमेंटम आया यहाँ से और यहाँ से, ठीक है। तो वही चीज़ है, यहाँ पर सब कंपनी सेम दिखेगी अपन को, तो उसमें इतना नहीं करेंगे अपन टाइम पास, अपन सीधा प्रॉफिट एंड लॉस पे बढ़ेंगे। प्रॉफिट एंड लॉस अपन देखें तो net profit over the years ये लोग इंक्रीज कर लिए हैं, बेस्ट नेट प्रॉफिट निकाले हैं, बेस्ट सेल्स नहीं निकाल पाए हैं, ऑफकोर्स बेस्ट सेल्स यहाँ पे आई थी, बट इतना हाँ ओके, ये रहा इनका बेस्ट सेल्स और best profit. Most of the metal companies के 2022 में जो प्रॉफिट और प्रॉफिट आए थे ना वो कभी नहीं आए वापस, उनको आने में टाइम लग सकता है, बट अपन इतना नहीं रोएंगे। प्रोडक्ट सेगमेंट्स देखिए तो aluminium is contributing a lot, ठीक है, वही चीज़ है। यहाँ पे अपन ने प्रोडक्ट सेगमेंट्स भी देख लिए अपन। अब कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ जैसे देखें तो माइनस छः परसेंट है, तो मैं बता रहा हूँ ना आपको आठ परसेंट से ग्रो करने वाला है सी ए जी आर में, वो थोड़ा गलत है, ठीक है, बस मेरे को और कोई दिक्कत ही नहीं है। सी ए जी आर आठ परसेंट है तो उसके हिसाब से अपन ग्रोथ देखेंगे कंपनीज में तो अपन को अच्छी लगनी चाहिए वो। टी टी एम में फिफ्टी टू परसेंट ग्रोथ है प्रॉफिट में, that's a good deal, profits बढ़ा ले रहे हैं अपन। अभी एक मेन चीज़ देखेंगे इनके जो रिजर्व्स हैं वो इनकी बोरिंग्स को इतनी बार चुका देंगे ना कि इनको ज़रूरत नहीं है दो बार सोचने की। ये और तेरह हज़ार करोड़ तक की बोरिंग्स ले सकती है, तब भी ये लोग चुक जाएंगे। So we can look a great potential in this. तो अपन इस पे तेरह हज़ार करोड़ की और बोरिंग्स ले लेना, तब भी ये कंपनी स्ट्रॉन्ग ही रहने वाली है। एनीवेज फिक्स्ड एसेट्स ये लोग ठीक ठीक बढ़ा लिए हैं ओवर द ईयर्स, थोड़ा ही बढ़ाया है हज़ार करोड़ के आजू बाजू, मतलब इतने साल में तो, बट अब अच्छा एक्सपेंशन प्लान कर रहे हैं क्योंकि आप देखो चार हज़ार पाँच सौ करोड़ का सी डब्ल्यू आई पी है, दैट्स अ गुड डील। तो ये एक अच्छी चीज़ मेरे को बता रही है। और अदर एसेट्स और वो सब तो चेकआउट नहीं करेंगे अपन। एनीवेज कैश फ्लोज में बढ़े तो कैश फ्लोज नेगेटिव हो चुके हैं, बट वो कम हो चुके हैं लास्ट ईयर से, तो that's a good deal. But anyways we won't look on to that too. Ratios कम रहने चाहिए, फिफ्टी है, दैट्स अ गुड डील, क्योंकि ये लास्ट टाइम हमेशा से कम कर लिए हैं बहुत ज़्यादा। एनीवेज प्रमोटर्स जो हैं अपना कंसिस्टेंट स्टेक रखे हैं over the these quarters. F I I अपना स्टेक कम कर दी है, ठीक है, और डी आई आई अपना स्टेक बढ़ा ली है, तो दैट्स अ गुड डील। पब्लिक का स्टेक भी कम हो चुका है, मतलब D I Is are trusting this company, trust आ रहा है, ठीक है, दैट्स अ डील। अभी इनका वो हुआ था तो नालको अभी डिविडेंड देने वाला है, ठीक है, that's that's also good deal. मेरे को बहुत अच्छी लगती है company, personally I have invested in this company, ठीक है। चलिए अपन दूसरी कंपनीज की भी रिसर्च कर ही लेते हैं, अभी हिंदाल्को की कर लेते हैं फट से एक बार। हिंदाल्को एल्यूमिनियम का धंधा है, the company ranks among top five global aluminium players based on shipment and other. और कॉपर भी आपको लेना है, मैंने कॉपर में भी वीडियो बनाई थी, तो ये बेस्ट कंपनी रहेगी। इसके अलावा आप ज़्यादा नहीं देखेंगे तो ज़्यादा चल जाएगा आपको, बहुत सही कंपनी है। एनीवेज तो कॉपर से इनका बीस परसेंट आता है और ये सिक्सटी, सिक्सटीन परसेंट इनका एल्यूमिनियम से आता है। और नोवेलिस वो भी एक एल्यूमिनियम सब्सिडरी ही है, तो वो automatic, automotive and beverage can sheets, मतलब ये वही कंपनी है आपकी जो एल्यूमिनियम प्रो करती है, कैन शीट्स बनाती है, उससे ऑटोमोटिव और बेवरेज के लिए हो जाता है। तो नोवेलिस वो है जो ये काम करती है। Anyways that's a good deal. तो उससे सबसे ज़्यादा इनका स्प्लिट आ जा रहा है। आउटसाइड इंडिया ये लोग सबसे ज़्यादा बेच रहे हैं क्योंकि इनकी सब्सिडरी ही सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस कर रही है, दैट्स अ डील। और अगर अपन आगे देखिए तो इनका कैपेसिटी अच्छा खासा है। अब एक्सपैंड क्या क्या कर रहे हैं लोग, ठीक है, तो company is expanding Kuppam facility दो सौ पचास करोड़ की है और एक ये तीन सौ करोड़ की एक फैसिलिटी ले रहे हैं। तो इसके मार्केट कैप के हिसाब से तो कुछ नहीं हुआ, बट ये सेल्स पे ज़रूर कंट्रीब्यूट करेगा, तो प्रॉफिट ग्रोथ बढ़ सकती है, ठीक है। Anyways capacity expansion, the company completed aluminium brownfield plant which, हाँ पंद्रह सौ करोड़ का ये लोग कंप्लीट कर चुके हैं। And further deblocking the planted alumina to take capacity to around, ओ हो हो हो, दैट्स अ गुड डील। वाह, अच्छी चीज़ है ये सब, बहुत अच्छा एक्सपेंशन प्लान करके रखे हैं लोग। देखो जैसे तीन हज़ार करोड़, पंद्रह सौ करोड़, पाँच सौ करोड़, ये सब मिला के लोग बहुत अच्छा कैपेसिटी एक्सपैंड किए अपना ओवर द ईयर्स। वो बैलेंस शीट में पता चल जाएगा ऑफकोर्स गाइस। अपन आगे बढ़ते हैं। Silvassa to build new extrusion plants with a capacity of kilotons per annum.
ओके, 600 करोड़ यहाँ पे भी इन्वेस्ट किए जा रहे हैं and resources sensation over the next five years in the range of three to Novelis has advanced. बहुत सारी चीज़ें ये लोग खुद ही फाइंड आउट कर रहे हैं और बहुत एक्सपेंशन, अभी फाइव बिलियन डॉलर्स का शायद एक्सपेंशन ये लोग ने वो किया था, बोला था कि five billion dollars over five years अपन स्पेंड करने वाले हैं हिंदाल्को ने, ठीक है। रिन्यूएबल कैपेसिटी को बढ़ाने का सोच रहे हैं, फंड रेजिंग करने का सोच रहे हैं और फोकस इनका डाउनस्ट्रीम। ओके एनीवेज वो नहीं देखेंगे अपन। डेट बहुत हाई है कंपनी पे, ये अपन देख सकते हैं। और स्टॉक का P is looking okayish according to the industry P, तो मेरे को वो ठीक लगा। बट यहाँ पे देखो मैंने क्या बोला, यहाँ से जो रैली चालू हुई है वो सब में मिली है अपन को, हर एक स्टॉक में देखने मिली है एल्यूमिनियम के। वेदांता भी इसीलिए भगा है guys, that's why I saw I thought कि मैं एक वीडियो बना लूँ आपके लिए, तो मैंने वही चीज़ सोच के वीडियो बनाई है। और मेरे को दूसरी चीज़ें भी बहुत सारी नोटिस में आई, इसलिए मैंने बनाई। पीडीएफ जरूर चेकआउट करना है गाइस आपको। बट the thing is अपन प्रॉफिट एंड लॉस पे बढ़े अगर, ठीक है, तो प्रॉफिट एंड लॉस में over the year sales highest record कर लिए हैं ये लोग, बहुत अच्छी चीज़ है। नेट प्रॉफिट ये लोग हाईएस्ट रिकॉर्ड किए कि नहीं किए हैं? नेट प्रॉफिट ऑल्सो ना ना ना, ना ये नेट प्रॉफिट यहाँ पे हाईएस्ट था, अभी नेट प्रॉफिट हाईएस्ट नहीं है बट अच्छा खासा नेट प्रॉफिट है, so that's a good good deal. Anyways आगे बढ़ते हुए अगर देखें तो इसकी भी देखो सेल्स ग्रोथ इतनी नहीं बढ़ रही है बट प्रॉफिट ग्रोथ बढ़ जा रही है। That's that's the point where I what I am saying अभी के लिए। बट ये देखो जैसे इसकी फिक्स्ड एसेट्स देखोगे ना तो नाल्को से कुछ ज़्यादा ही ग्रो की है, चालीस हज़ार करोड़ से एक लाख ग्यारह हज़ार करोड़ हो चुका है और चौदह हज़ार करोड़ का और एक्सपेंशन चल भी रहा है इनका। तो ये सब चीज़ें अगर देखें ना अपन तो इसके पास फिक्स्ड एसेट्स है ना वो अपने मार्केट कैप के लगभग इक्वल होने आ गई है और रिजर्व्स भी अच्छे कंपनी पे, वो वेदांता से इसलिए मेरे को बेटर लग रही है ये कंपनी कभी भी, ठीक है। बोरिंग्स कम हो गई है, दैट्स ऑल्सो गुड डील, इसलिए चीज़ है। इन्वेस्टमेंट्स भी ये लोग बढ़ा लिए हैं, तो सब कुछ मिला के मेरे को इसके balance sheet is looking strong, ठीक है, स्ट्रॉन्ग है इसकी बैलेंस शीट। एनीवेज आगे बढ़े, कैश फ्लोज माइनस तो वो ज़्यादा नहीं देखेंगे अभी। अभी तो क्या है ये लोग एक्सपेंशन एक्टिविटी कर रहे होंगे, देखो पंद्रह हज़ार करोड़ के फिक्स्ड एसेट्स को बाय करेगा तो कैसे माइनस में नहीं जाएगा, वही चीज़ है। पंद्रह हज़ार करोड़ के फिक्स्ड एसेट्स बाय किए, बहुत अच्छी चीज़ है। कैश कन्वर्जन साइकिल अब अपन अगर देखें तो अपन को सही दिख रही है, ओवर the years constant हो चुकी है। प्रमोटर्स अपने पास कम माल लेके बैठे हुए हैं, वो थोड़ी दिक्कत है, but F I I trust कर रहे हैं इस कंपनी में, वो अपना स्टेक बढ़ाए जा रहे हैं। डी I I भी इस कंपनी पर ट्रस्ट कर रहे हैं, वो भी अपना स्टेक बढ़ाए जा रहे हैं। पब्लिक का स्टेक ये लोग कम किए जा रहे हैं, दैट्स गुड डील, क्योंकि F I I D I I are trusting this company, तो ये चीज़ अच्छी है। हिंदाल्को इज लुकिंग स्ट्रॉन्ग. अगर आपको कॉपर में भी इन्वेस्ट करना है, ठीक है, कॉपर में, तो फिर आपको ये कंपनी अंधे में उठा सकते हैं आप, अपना रिसर्च करके अंधे में उठाना, मतलब मैं ऐसे ही बता रहा हूँ आपको कि ये बहुत सही कंपनी है उसके हिसाब से, अगर दोनों में इन्वेस्ट करना है तो वेदांता लिमिटेड आखिरी में। तो ये सबको पता ही होगा, सब इसको इस चीज़ के लिए लेते हैं मेनली, इस चीज़ के लिए, और तो कोई चीज़ के लिए ज़्यादा लेते नहीं है, लोगों को ज़्यादा पता भी नहीं होता है कहाँ कहाँ क्या क्या काम कर रही है Vedanta. Vedanta equals to dividend, ये लोग सोच लिए हैं तो उसके हिसाब से लोग एक्ट करते हैं। एनीवेज अपन वो चीज़ नहीं सोचेंगे अभी, अपन अपन देखेंगे डेट अच्छा है कंपनी के पास अभी बहुत ज़्यादा हाई है, Interest coverage ratio is okay, ये रहना चाहिए, बहुत अच्छी चीज़ है। पेग रेशियो माइनस में है क्योंकि कंपनी ग्रोथ नहीं कर पाई इस बार प्रॉफिट में, that is the thing. And अगर अपन ये देखें profit and loss over the years, तो इनकी जो सेल्स थी वो देखो, कभी कभी इनकी 2000 करोड़ सेल्स हुआ करती थी और फिर ग्रो करते करते ये लोग अभी आ चुके हैं one, one lakh forty five thousand crore sales पे। और अगर देखिए तो ये हाईएस्ट सेल्स नहीं है, 2023 में थी सबसे हाईएस्ट सेल। एनीवेज, तो अगर अपन नेट प्रॉफिट ही देख ले अभी, net profit is not the highest, of course 2022 में सबसे ज़्यादा नेट प्रॉफिट कमाई है कंपनियां। अभी ग्रो करने का ट्राई कर रहे हैं, ईपीएस बढ़ रहा है which is good thing, but EPS कम भी हो चुका है। डिविडेंड पे आउट इन्होंने अभी का तो नहीं आया है डेटा, एनीवेज, बट अभी एक फिर से फोर्थ इंटरिम डिविडेंड ये लोग कंसिडर कर रहे हैं। अभी आज की डेट देख लो, फोर्थ इंटरिम डिविडेंड आ रहा है इनका, तो उसके लिए स्टॉक भग रहा है और ज़्यादा। एंड अपन कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ देखे, मैंने क्या बोला, नहीं बढ़ेगा इतना। प्रॉफिट ग्रोथ तो इसकी माइनस में ही जा रही है, ज़िंदगी भर में माइनस में ही जा रही है इसका, ऐसा हो गया है। 10 साल में भी माइनस है, हर एक टाइम इनका माइनस ही हुआ है प्रॉफिट ग्रोथ। एनीवेज, वो चीज़ अपन देखेंगे तो बहुत बुरा ही लगेगा, अपन को कंपनी में इन्वेस्ट करने का मन नहीं करेगा। मैं और भी एक दो पॉइंट बता रहा हूँ जिससे मेरे को मन नहीं किया। मैंने बहुत देखा एक्सपेंशन, ओ हो हो क्या कंपनी लग रही है। रिजर्व्स ओवर द ईयर्स यहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छे हो चुके थे इनके रिजर्व्स, यहाँ पे भी अच्छे थे, यहाँ पे भी अच्छे थे। फिर तो जो गिरे रिजर्व्स, ऐसे डाउनफॉल चालू हो गया रिजर्व्स का। वाइल बोरोइंग्स वो अच्छी खासी यहाँ पे ठीक ठीक थी, ठीक है, I would understand, ठीक थी ठीक थी। फिर जो बड़ी है तो ये दोनों मिला के मेरे को थोड़ा सा बैड पॉइंट लग रहा है कि मेरे को ये कंपनी में इतना इंटरेस्ट नहीं आ रहा है। Fixed assets over the years बहुत अच्छा ग्रो कर लिए ये लोग, एकदम अच्छे से एकदम ग्रो किए। एंड अभी 22,000 करोड़ का एक्सपेंशन ईयर प्लान्ड है, तो ये दोनों को मिलाऊं तो अच्छा खासा हमको ग्रोथ दिख रहा है अभी भी एसेट्स में, ठीक है। एसेट्स ग्रो करेंगे तो बोरोइंग्स कम होगी एंड रिजर्व्स भी ग्रो करेंगे, वही चीज़ है। इन्वेस्टमेंट्स में ये लोग कम कर दिए हैं, तो थोड़ी बैलेंस शीट थोड़ी सी वीक लगी मेरे को पर्सनली। कैश फ्लोज नेगेटिव है, बहुत ज़्यादा नेगेटिव है, तो वो भी नहीं देखेंगे अपन, रहने दीजिए अभी। रेशियोज अगर देखें तो रेशियोज ओवर द ईयर कम कर दिए हैं लोग ने अपने डेटा डेज, तो that's a good deal, good, ठीक है, ये गुड है। एनीवेज, अब अगर अपन यहाँ पे देखें, ठीक है, तो ओवर द क्वार्टर्स ये लोग कंसिस्टेंट रखे थे, फिर यहाँ पे डाइल्यूट किया, यहाँ पे डाइल्यूट किया और यहाँ पे भी डाइल्यूट किया, तो डाइल्यूट बहुत ज़्यादा कर रहे हैं अभी, तेज़ी से एकदम डाइल्यूट कर रहे हैं क्योंकि उनको बोरिंग चुकानी है, ठीक है, दैट्स द डील। तो यहाँ पे अगर अपन देखें एफ आई एस ट्रस्ट कर रहे हैं कंपनी को, डी आई एस भी ट्रस्ट कर रहे हैं कंपनी को, तो ये दोनों एक प्लस पॉइंट लेके आते हैं इस कंपनी के लिए। Otherwise the company is okay. Vedanta का एक चीज़ और जान लेते हैं अपन, ये देखना ही भूल गए थे। एनीवेज यहाँ पे आप देख लीजिए आपका जो जो देखना है अपन को, क्योंकि मेरे पास इसका पड़ा हुआ था premium, but the thing is aluminium अपन रिसर्च कर रहे थे तो aluminium is just 40% of the business, ठीक है। और इनका मेन बिजनेस और आता है, वो आता है जिंक और लेड से, ठीक है। जिंक और लेड से इनका मेन रेवेन्यू आता है 25% का और एंड देन तो इतना कुछ खास है नहीं, कॉपर बिजनेस इनके पास भी है, बट मैं I would suggest अगर आपको कॉपर और एल्यूमिनियम दोनों में ही करना है so go for Hindalco, that's much better, ठीक है। Anyways, backward integration, upcoming growth projects, ये अपन को देखने हैं। Company intends to invest a new growth capex of 687 million dollars in the oil segment and ये हुआ 5750 करोड़ के आजू बाजू। और ये जो एल्यूमिनियम में ये लोग देख रहे हैं, ठीक है, केपेक्स ओवर द ईयर्स, तो वो हुआ 12,000 करोड़ के आजू बाजू, ठीक है। तो एल्यूमिनियम कैपेसिटी ये लोग बढ़ाने में लगे हुए हैं। This includes expansion of 3 metric tons by Q, Q three twenty four, तो वो तो हो चुका है। Anyways, aluminium capacity to 6 million metric tons, तो that's a good deal. And the 100% operationalize 3 coals mines, ठीक है, दैट्स अ गुड डील, क्योंकि 100% ऑपरेशनलाइज होगा तो उसका रेवेन्यू ग्रोथ आएगा, ठीक है। शेयर होल्डिंग अगर अपन देख ले तो कुछ, अ, board of directors approve Falcon power limited में लोग, अ, वो कर लिए हैं, फेरो एलॉयज कॉर्पोरेशन लिमिटेड में भी किए हैं, ठीक है, ओके। एनीवेज, तो अपन ये सब देखिए तो अपन मेरे को कंपनी ठीक लग रही है, इतनी खास नहीं लग रही है, but it is good after all. I won't say the company is bad, but आपको एक बार देख के इन्वेस्ट करना पड़ेगा। डिविडेंड के लिए इन्वेस्ट कर रहे हो कर दो, that's the best deal you can do. So आज की एनालिसिस यहीं पे मैं खत्म करता हूँ और एक पीडीएफ का एक झलक दे देता हूँ। तो गाइज ये पीडीएफ आपको मिलने वाला है, इसमें एल्यूमिनियम के बारे में बताया मैंने, एल्यूमिनियम इंडस्ट्री कैसी है, कंपनीज के बारे में। ये लिंक्स है ना, यहाँ पे आप दबाएंगे तो लिंक्स खुल जाएंगे, तो वो भी है। इतना कनेक्शन मैंने बना दिया है आपको, सिर्फ ये पीडीएफ खोलेंगे ना आप जाके सीधा स्क्रीनर पे एनालिसिस कर सकते हैं। तो ये सब मैं देने वाला हूँ आपको। और अगर गाइस कुछ भी आपको सजेशन रहे तो आप सजेस्ट भी कर सकते हो मेरे को, तो मैं इस, अ, पीडीएफ में चेंज भी कर दूंगा। That's a deal guys. So do share this PDF at least with your trader friends, तो वो इन, इसको देख के कुछ फायदा उठा सके। And do follow me and subscribe me for latest videos and updates just like this.